Hi everyone, welcome to Instant CGI. This is Kunal Sagar. And आज के tutorial में हम दिखाने वाले हैं किस तरीके से Glitch effect बनाया जाता है, जो अभी हम लोग देख रहे थे। तो ये इफ़ेक्ट बनाना काफ़ी सिंपल है। हम लोग दो इफ़ेक्ट्स यूज़ करने वाले हैं, जिसमें से एक रहेगा Arithmetic और एक रहेगा कलर बैलेंस RGB। तो ये मेरा सैंपल फुटेज है जो हम यूज़ करने वाले हैं अभी, और ये काफ़ी लेंदी फुटेज था, हम उसका एक छोटा सा हिस्सा यूज़ कर रहे हैं आज। इसको हम डिलीट कर देते हैं एंड फिर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो इसके लिए हम सीक्वेंस को पहले हम हटा देते हैं यहाँ से, सो दैट कि हम एकदम फ्रेश लेकर के आएँ। तो यहाँ से हम वीडियो ड्रैग कर रहे हैं और ये हो गया मेरा सोर्स पैनल। तो जो भी लोग अभी नया वीडियो ये देख रहे हैं तो हम रेकमेंड करेंगे कि यहाँ पर प्लेलिस्ट का ऑप्शन दे रहा है, यहाँ से <clears throat> premiere का पुराना प्रीवियस लेक्चर सब देख लेना, जिसमें कि premiere का इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, सो दैट कि आइडिया लग जाएगा हम कौन सा प्रोसेस यूज़ कर रहे हैं। तो वीडियो हम यहाँ से ड्रैग करके लेकर के आ रहे हैं और वीडियो में हम लूप ऑन कर दे रहे हैं सो दैट कि मेरा वीडियो कंटिन्यूस प्ले होते रहे। और ये एक सिंपल वॉकिंग सीन था शाम का, तो इसी में हम Glitch effect क्रिएट करना चाह रहे हैं। <clears throat> तो सबसे पहले क्या करना होगा, हम लोगों को इस वीडियो का तीन कॉपी लेना होगा। तो कॉपी लेने के लिए हम फुटेज को सेलेक्ट कर रहे हैं लेफ्ट क्लिक से एंड ड्रैग, जा रहे हैं edit, copy and time indicator को थोड़ा सा आगे कर दे रहे हैं एंड पेस्ट, फिर से एक बार और पेस्ट। ये तीन फुटेज मेरा काम करेगा R G and B value को अलग करने में। सो, कोई भी डिजिटल फुटेज जब क्रिएट होता है तो उसमें RGB वैल्यूज़ अवेलेबल रहता है। तो हम लोगों का काम है कि उन RGB वैल्यूज़ को अभी अलग कर देना है। RGB वैल्यूज़ कनेक्ट होने के कारण ही एक हम लोगों को कलरफुल फुटेज मिलता है। तो सबसे पहले हम अपना एक फुटेज सेलेक्ट कर रहे हैं, बाकी दोनों को ऑफ कर दे रहे हैं, जा रहे हैं इफ़ेक्ट्स पैनल में, और ये अगर यहाँ पर नहीं होगा तो हम लोग विंडो में जा कर के इफ़ेक्ट्स के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये विंडो अपने आप खुल जाएगा। तो हम यहाँ पर टाइप कर रहे हैं कलर, और नीचे जाएंगे तो हम लोगों को ऑप्शन दिखेगा in image control colour balance. Colour balance को अप्लाई कर दे रहे हैं हम, और ये सेम इफ़ेक्ट तीनों में जाएगा तो हम तीनों में ही अप्लाई कर दे रहे हैं। और जो अभी हम करने वाले हैं वो एक्चुअली एक नॉन लीनियर प्रोसेस है, यानी कि हम R value, G value and B value को तीनों में से किसी में भी अलग कर सकते हैं। तो हम लाइक सबसे पहला सॉरी सबसे पहला हम फुटेज सेलेक्ट कर रहे हैं और green value and blue value को हम कर दे रहे हैं ज़ीरो। रेड वैल्यू मेरा सबसे ऊपर है और उसके बाद हम रेड वैल्यू ज़ीरो कर दे रहे हैं और ग्रीन वैल्यू हंड्रेड रहेगा, ब्लू को ज़ीरो कर दे रहे हैं, यानी कि हर लेयर में सिर्फ एक ही वैल्यू है जो कंप्लीट इफेक्ट देते रहेगा, बाकी का दो वैल्यू माइनस होगा। तो हर एक लेयर में हमको यही करना है। पहले वाले में हम रेड माइनस कर रहे हैं, देन सॉरी पहले वाले में हम ग्रीन और ब्लू माइनस कर रहे हैं, दूसरे में हम ब्लू और रेड माइनस कर रहे हैं और तीसरे वाले में हम रेड और ग्रीन माइनस कर दे रहे हैं। सो इसे हम लोगों के पास तीन वीडियो आ गया है, ठीक है, जिसमें कि तीन अलग अलग वैल्यू है, देख सकते हैं आप। नाउ तीनों का एक चीज़ हमको चेंज करना होगा and that will be the blend mode. तो ब्लेंड मोड जैसा कि हम पहले भी बताएं, ब्लेंड मोड का काम रहता है मिक्स करना लेयर्स को आपस में। तो ब्लेंड मोड के ऊपर हम क्लिक करेंगे, ये किसी भी फुटेज को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ ऑप्शन नज़र आता है इफेक्ट्स कंट्रोल में। ओपेसिटी ऑप्शन जैसे ही हम ओपन करेंगे हमको यहाँ पर ब्लेंड मोड दिखेगा। तो ब्लेंड मोड के ऊपर हम क्लिक कर रहे हैं और हम जा रहे हैं स्क्रीन। नाउ अगेन हम सेकेंड लेयर सेलेक्ट कर रहे हैं और ब्लेंड मोड में जा कर के ऑप्शन कर दे रहे हैं हम स्क्रीन। तो अभी देखिएगा वीडियो मेरा जैसा था वैसा ही दोबारा हो गया है। दैट इज़ बिकॉज हम कलर बैलेंस अप्लाई करने के बाद तीनों को आपस में दोबारा मिक्स कर दिए थे। तो ये मिक्स एक्चुअली हम इसलिए किए थे सो दैट कि हम बाद में इनको अपने हिसाब से मूव करा सकें ताकि वो एक हल्का Glitch effect आए। तो Glitch effect पहले हम क्रिएट करने के लिए पोजीशन चेंज कर रहे हैं। <clears throat> सो हम फुटेज को सेलेक्ट कर रहे हैं और यहाँ पर पोजीशन का वैल्यू दिया हुआ है, तो ये हम थोड़ा बहुत चेंज कर दे रहे हैं, लाइक जैसे 960 यहाँ पर दिया हुआ है, then I will hit for 965। तो यहाँ पर दिखा होगा हल्का सा चेंज आ गया है, ठीक है। हम इसको थोड़ा सा वैल्यू और बढ़ा दे रहे हैं, एग्जैजरेट कर रहे हैं ताकि यहाँ स्क्रीन पर नज़र आए। ऑल राइट, देखा। वैसे ही सारे फुटेज में हल्का हल्का चेंज करना है और हम हॉरिजॉन्टल वैल्यू चेंज कर रहे हैं, वर्टिकल नहीं चेंज कर रहे हैं, क्योंकि जनरली जब कहीं भी हम लोगों के सेंसर में कोई प्रॉब्लम होता है <clears throat> या फुटेज में कोई ब्रेकडाउन होता है तो जनरली हॉरिजॉन्टल फेज़ ही ख़राब होता है। ऑलराइट, तो यहाँ पर हम चेंज कर दे रहे हैं इसको, ज़्यादा नहीं एग्जैजरेट कर रहे हैं, लाइक जैसे 950 से नाइन सिक्सटी से 955 या 970 980, लाइक हल्का सा एक इफेक्ट पता चलना चाहिए यहाँ पर कि कुछ चेंज हुआ है, यहाँ पर फुटेज में कुछ गड़बड़ हो गया है। अब इन सारे फुटेजेस को हम ड्रैग करके अभी रख दे रहे हैं साइड में। ये मेरा फुटेज का लास्ट हिस्सा रहेगा और सोर्स में जा करके इसको हम एक बार और लेकर के आ रहे हैं अपने सीन में। अब क्रिएट करना होगा हम ग्लिच। तो ग्लिच जनरली हम लोग क्रिएट करते हैं तो वो ऐसा फील आना चाहिए जैसे बीच में फ्रेम्स मिस हो रहा है।
तो हम सबसे आखिरी का कुछ हिस्सा में जा रहे हैं लाइक जैसे ये, और यहाँ पर रेजर टूल से एक कट कर दे रहे हैं। इससे मेरा फुटेज दो पार्ट में डिवाइड हो गया है और हम सेम फुटेज को सेलेक्ट करके कॉपी कर सकते हैं एंड बाद में पेस्ट कर सकते हैं। तो ये हम एक्चुअली काटे थे सो that कि हम फुटेज को कॉपी एंड पेस्ट कर सकें। तो हम इसको मल्टीपल टाइम्स कॉपी कर ले रहे हैं। ना Arithmetic एक्चुअली मेरा काम वैसा ही करता है जैसा कलर बैलेंस है, एक्सेप्ट इसका कैलकुलेशंस ज़्यादा अच्छा होता है। ये इफ़ेक्ट हम लोगों का सी सी टू थाउजेंड एटीन से आया था और कलर बैलेंस एक्चुअली ऑब्सोलीट है, वो पुराने सी एस सिक्स में भी अवेलेबल है। तो हम Arithmetic इसी के लिए यूज़ करके दिखा रहे हैं, जो लोग नया अपडेटेड वर्जन यूज़ कर रहे हैं premiere का <clears throat> वो लोग भी क्रिएट कर सकते हैं इफ़ेक्ट। तो हम जा रहे हैं इफ़ेक्ट्स में, Arithmetic चैनल के अंदर अवेलेबल है ये वीडियो इफ़ेक्ट्स चैनल फोल्डर, और यहाँ Arithmetic मिल जाएगा। तो उससे पहले इन सारे के सारे फुटेजेस को सेलेक्ट करना होगा और हम लोग ऑल्ट प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड पर और लेफ़्ट क्लिक से ड्रैग करेंगे ऊपर की ओर सो that कि वीडियो का एक एक कॉपी निकल जाए। ना इन सबके ऊपर हमको Arithmetic चढ़ाना होगा और अरिथमेटिक Arithmetic सॉरी Arithmetic हम चढ़ाने के बाद सेलेक्ट कर रहे हैं अपने फुटेज को, जा रहे हैं इफेक्ट्स कंट्रोल में और यहाँ हम लोगों को Arithmetic दिख जाएगा। ऑपरेटर हम चेंज कर दे रहे हैं टू मैक्स और यहाँ पर red green and blue value दिया हुआ है, तो हम थोड़ा सा इसको चेंज कर ले रहे हैं। लाइक कभी भी हम लोग डिजिटल स्पेस में काम करते हैं तो डिजिटल स्पेस में कलर अवेलेबल रहता है फ्रॉम ज़ीरो टू two hundred fifty five, तो ये हमको मैक्सिमम वैल्यू तक चाहिए, तो हम 255 कर दे रहे हैं। रेड वैल्यू सेलेक्ट कर रहे हैं दूसरे को, ग्रीन वैल्यू में हम जा रहे हैं 255 और सेलेक्ट कर रहे हैं ब्लू एंड 255। और सब में हम लोगों को ऑपरेटर चेंज करना होगा, मैक्स एंड मैक्स। दोनों में डिफरेंस ये आ रहा है कि ये अलग-अलग सेक्शंस में अवेलेबल है, है एक ही लेयर पर लेकिन है अलग-अलग क्लिप्स में। ये सारा का सारा एक ही सेक्शन में अवेलेबल है और एक दूसरे के साथ मिक्स कर चुका है, तो हम लोगों को इस चीज़ का ध्यान रखना है। ना हम सेलेक्ट कर रहे हैं अपने फुटेज को, स्क्रीन कर दे रहे हैं, तो यहाँ पर दिख रहा होगा हल्का हल्का एक टेंटेड इफेक्ट आना शुरू हो गया है ग्रीन, एंड यहाँ हम जा रहे हैं कर दे रहे हैं ब्लू। ना स्क्रीन हम एक्चुअली ब्लेंड मोड इसलिए यूज़ कर रहे हैं क्योंकि ये स्क्रीन ब्लेंड मोड का काम रहता है ब्लैक को रिड्यूस करके वाइट एंड ग्रे को जो है सो वो ज़्यादा इन्हांस करने लगता है। नो स्क्रीन परमानेंटली ब्लैक को सब्ट्रैक्ट करने का काम करता है और डार्कनेस रिड्यूस कर देता है। इसके कारण मेरे पास यहाँ रेड टिंट में अवेलेबल है, लेकिन जहाँ पर भी रेड डार्कनेस में अवेलेबल था वहाँ से वो माइनस हो गया है। वही सेम चीज़ मेरा ग्रीन में हो रहा है एंड वही सेम चीज़ मेरा ब्लू में हो रहा है।
ऑल राइट तो अभी हम रेजर टूल यूज़ कर रहे हैं रैंडम कटिंग्स करने के लिए। तो हम फुटेज को random up and down sections में काट ले रहे हैं। ओके तो कट कर लेने के बाद हम लोगों का काम रहेगा सिर्फ एक एक फ्रेम में इसको छोड़ देना है। <clears throat> हाँ एक एक फ्रेम का सिर्फ एक गैप रहना चाहिए। Glitch effect काफ़ी देर तक नहीं रहता है। Glitch effect का मतलब होता है बीच बीच में कुछ फ्रेम्स है जो मिस कर गए हैं, मे बी शायद शूट करने में या कॉपी करने में। तो हम लोगों को वही चीज़ दिखाना है यहाँ। तो हम इसको काफ़ी ज़्यादा जूम कर ले रहे हैं, अगर ज़रूरत पड़ेगा तो हम इसको स्ट्रेच भी कर लेंगे। अब premiere का विंडो एक्चुअली काफ़ी फ्लोट करता है, इसलिए हम लोग साइज़ अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। और फिलहाल के लिए हम लुमेट्री कलर को क्लोज़ कर दे रहे हैं सो दैट कि हम ये स्ट्रेच कर सकें और ज़्यादा। ऑलराइट तो हम सेलेक्ट कर रहे हैं सारा का सारा फुटेज माउस के लेफ्ट क्लिक से और ड्रैग कर रहे हैं सिर्फ एक फ्रेम। नाउ अगेन हम सेलेक्ट कर रहे हैं सबको और ड्रैग कर रहे हैं सिर्फ एक फ्रेम के डिस्टेंस पर। नाउ अगेन हम सबको सेलेक्ट कर रहे हैं और एक फ्रेम के डिस्टेंस पर सबको आगे आगे बढ़ाते जा रहे हैं। यही काम जितने भी फुटेज यहाँ पर हैं उन सबके साथ करना है, सिर्फ एक फ्रेम का डिस्टेंस। तो एक फ्रेम करने के लिए कोई ख़ास मेहनत करने का ज़रूरत नहीं है। जनरल केसेस में फ्रेम स्नैप करते रहता है एक दूसरे के साथ, तो वो अपने आप एक फ्रेम से दूसरे फ्रेम पर खसक जाएगा। तो हम सेलेक्ट कर रहे हैं अपने फुटेज को और थोड़ा थोड़ा यहाँ पर चेंजेस कर दे रहे हैं, लाइक जैसे 955 कर दे रहे हैं यहाँ। फुटेज में हमें भी शायद पता नहीं चल रहा है उतना, तो हम मैनुअली यहाँ पर नंबर डाल देते हैं और 970। ओके, अब पता चल रहा है, तो इसको हम एग्जैजरेट कर दे रहे हैं इनफैक्ट 980। और यहाँ पर पता चल रहा होगा कि कुछ वैल्यू है जो चेंज हुआ है क्योंकि ये शिफ्ट किया है यहाँ। वैसे ही हम सारे को सेलेक्ट कर रहे हैं और इसको कर दे रहे हैं 940। तो वैल्यूज़ काफ़ी ज़्यादा सॉरी काफ़ी ज़्यादा पता चलना चाहिए कि चेंज हो रहा है। सो 980 एंड 940 जनरली हम यही चेंज कर रहे हैं क्योंकि उससे फुटेज में ज़्यादा मिसप्लेस नहीं हो रहा है। ये जो सबसे लास्ट में लेयर क्रिएट हुआ था इसको तो ड्रैग करके हम आगे लेकर के आ रहे हैं। अपने टाइमलाइन को हम जूम कर रहे हैं और सिर्फ एक फ्रेम के डिस्टेंस पर इसको भी हम अलाइन कर दे रहे हैं। ना एक अच्छा Glitch effect पता चले इसलिए एक अच्छा साउंड इफेक्ट्स भी होना ज़रूरी है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है जहाँ से हम royalty free audio लोड किए हैं इस Glitch effect को अप्लाई करने के लिए। तो अभी एक बार प्ले करके देख लेते हैं कैसा लग रहा है ग्लिच देखने में। और क्योंकि ये इफ़ेक्ट्स एक्सेप्ट हो जाए इसलिए हम सीक्वेंस में रेंडर इन आउट कर लेते हैं। ऑल राइट, तो रेंडर निकल गया है एंड प्ले करके देख लेते हैं एक बार।
ओके तो देख सकते हैं हम लोगों का काफ़ी अच्छा Glitch effect निकला है ये। तो ये बनाना एक्चुअली काफ़ी ईजी है, बस कुछ सिंपल स्टेप्स को फॉलो अप करना होगा और हम लोग Glitch effects ईजिली क्रिएट कर सकते हैं। तो I hope ये tutorial समझ में आया होगा एंड इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी या क्वेश्चंस या इश्यूज है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ लेना। Thank you.